सर्दियों में हमारी स्किन काफ़ी रफ हो जाती है, ड्राई हो जाती है, तो इसके लिए सिंपल सी रेमेडी लेकर आई हूँ। जी हाँ, ये रेमेडी कह लीजिए या फिर बॉडी लोशन कह लीजिए, बहुत ही अच्छी तरह से ये वर्क करता है हमारी बॉडी पर। इसको बनाना भी बहुत ही ईजी है, आराम से आप घर पे इसको प्रिपेयर कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपने लेना है एलोवेरा जेल। ये मैंने मार्केट वाला लिया है। अगर आपको क्रीम को लंबे टाइम तक स्टोर करके रखना है ना दोस्तों, तो आप मार्केट वाला ही इस्तेमाल कीजिए। तो मैंने चार बड़े चम्मच एलोवेरा जेल के ले लिए हैं। दोस्तों एलोवेरा जेल जो होता है ना, नेचुरल मॉइस्चराइजर होता है, बहुत ही लाजवाब वे से ये वर्क करता है हमारी स्किन के ऊपर, हमारे बालों के ऊपर काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है। तो ये आपने लेना है। तो मैंने एक बाउल में पहले डाला है, उसके बाद आपने इसको बना करके कंटेनर में स्टोर करना है, किसी साफ डिब्बे में भर के रख लेना है। तो ये डालने के बाद अब आपने इसमें डालना है बादाम रोगन ऑयल। ये हमारी झुर्रियों को, झाइयों को लाइटन करता है, काफ़ी अच्छी तरह से ट्रीट करता है हमारी स्किन को। अगर आपके पास ये नहीं है या आप नहीं डालना चाहते हो तो उसकी जगह क्या डाल सकते हो, आगे मैं बताती हूँ आपको। तो ये आपने डालना है एक से डेढ़ चम्मच। दोस्तों अगर आपके पास बादाम रोगन ऑयल नहीं है ना, तो आप इसकी जगह ऑलिव ऑयल डाल सकते हो, मगर इस बात का ध्यान रखिएगा कि इसमें कोकोनट ऑयल नहीं डालना, क्योंकि सर्दियों में ना कोकोनट ऑयल जम जाता है। जो आप क्रीम बनाओगे तो वो जम जाएगी, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, तो इसलिए उसको स्किप कर दीजिए। और ऐसे आपने ये डालना है। और अब आपने इसमें डालना है ऑलिव ऑयल। ये भी सेम क्वांटिटी रखनी है, एक से डेढ़ चम्मच। ज़्यादा ऑयली स्किन है तो आप इसको थोड़ा कम ही डालिए, जैसे कि हाफ टी स्पून। अगर ड्राई स्किन है, सर्दियों में ड्राई हो जाती है स्किन, तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में डाल सकते हो। तो ये डाल देना है। अगर आपके पास बादाम ऑयल नहीं है तो आप सिर्फ ये ऑयल भी डाल सकते हो। काफ़ी अच्छी तरह से ये भी ट्रीट करता है हमारी स्किन को। हमारी स्किन जो लूज हो जाती है, ड्राई हो जाती है, काफ़ी प्रॉब्लम होती है विंटर्स में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो, काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है। इसके बाद अब आपने डालना है ग्लिसरीन। ये भी टू टीस्पून ही आपने डालना है। देखिए सर्दियों में ना अगर आप इस तरह से इस रेमेडी को बना के लगाते हो, काफ़ी अच्छी तरह से आपका स्किन ग्लो करेगा। इसको लगाना कैसे है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो ये डालने के बाद अब आपने इसमें डालना है विटामिन ई के कैप्सूल। ये वाले विटामिन ई के कैप्सूल्स हैं, ये मैंने ब्यूटी शॉप से लिया था, आप वहाँ से ही परचेस कर सकते हो, या तो फिर मेडिकल शॉप से आपको ईजिली इवॉन फोर हंड्रेड मिल जाएगी, तो वो भी डाल सकते हो। तो ये डालना है आपने, और ये आप बालों में भी इस्तेमाल कर सकते हो। जी हाँ, काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है हमारी स्किन के ऊपर, हमारे हेयर के ऊपर। बट ध्यान रखिए इवॉन वाली जो आती है मेडिकल से जो लेते हैं हम, उसको इनटेक कर सकते हैं, खा सकते हैं। बट जो मैं ये वाली डाल रही हूँ, ये वाली सिर्फ आप फेस के ऊपर ही इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये डाल देना है और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देना है।
अच्छी तरह से इसको मिक्स करोगे ना तो आपका ये एक क्रीम फॉर्म में बन जाएगा। तो होममेड क्रीम बन करके आपकी रेडी हो जाएगी। बट रुकिए, हमने तो क्रीम नहीं लोशन बनाना है ना, तो लोशन बनाने के लिए क्या करना है तो चलिए बताती हूँ। तो इसको पहले आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, क्रीम बना लेनी है। देखिए थोड़ी सी थिक है, अगर आप इसको समर सीजन में बना रहे हो ना तो आपने बादाम एंड ऑलिव ऑयल स्किप कर देना है, उसकी जगह आप सिर्फ कोकोनट ऑयल भी डाल के बना सकते हो। काफ़ी अच्छी तरह से ये वर्क करता है तभी भी, तो आपने ये डालना है। और हाँ, लोशन बनाने के लिए आपने क्या करना है, इसमें आपने चार से पाँच चम्मच रोज़ वाटर की डालना है, क्योंकि लोशन जो होता है वो थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में होता है, थोड़ा पतला होता है ना, तो उस हिसाब से आपने डालना है और फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। ये इतनी बेहतरीन आपका लोशन बन करके रेडी हो जाएगा ना, आपको मार्केट वाली क्रीम या लोशन भूल जाओगे दोस्तों। काफ़ी अच्छी तरह से ये वर्क करती है। जी हाँ, क्योंकि मैंने इस्तेमाल किया, मुझे बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिला था। इससे आपकी स्किन खिल उठेगी, पिगमेंटेशन, झाइयाँ, रिंकल्स सभी रिमूव हो जाते हैं इससे और आपकी स्किन ग्लो करती है। विंटर्स में अगर आपकी स्किन ड्राई हो गई है ना तो उसके ऊपर भी काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करती है। तो इसको अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है, ब्लेंड करना है। आप ग्राइंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, वैसे ईजिली बाउल में हो जाता है स्पून की हेल्प से। और फिर आपने एक साफ कंटेनर में डाल देना है। मैं हर बार आपको बताती हूँ कि जब भी आप कंटेनर इस्तेमाल करें तो वो एकदम ड्राई होना चाहिए। पहले वॉश कर लीजिए अच्छी तरह से और सुखा लीजिए, देन आप इस्तेमाल कीजिए। काफ़ी अच्छी तरह से ये लंबे टाइम तक, जब तक ये ख़त्म नहीं होती है ना दोस्तों, आराम से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, रख सकते हो, बिल्कुल भी चांस नहीं है इसके ख़राब होने के। तो इस तरह से इस्तेमाल कीजिए। तो आपने इसको रात को सोने से पहले लगाना है, अच्छी तरह से फेस वॉश करके देखिएगा कितना ग्लो करेगा। आपकी स्किन टोन को भी ये लाइटन करता है। मॉर्निंग में भी इस्तेमाल कर सकते हो, जब चाहो आप कहीं बाहर जा रहे हो तभी भी इस्तेमाल कीजिए। और अगर आप मेकअप भी कर रहे हो ना तभी भी एज अ पीस आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और सबको भी इसके फ़ायदों और ये कैसे बनाना है घर पे पता लगे और आराम से वो घर पे बना सके। महंगी महंगी क्रीमों से अच्छा है कि होममेड आपने खुद जो रेडी की है नेचुरल क्रीम, आराम से बन जाएगी घर पे। तो इस्तेमाल कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Like, share and follow for more. Bye bye.